अग्याद लो एविडिवन वेलकम टू चानाक्या इसकेडमी पतना 69 बीपीस पीटी क्रैस कोर्स अभ्यूदय सीरीज में इस सेशन में हम बिहार स्पेसल को कवर कर रहें और बिहार स्पेसल के इस सेशन में मैं बिहार के मध्धे कालिन इतिहास के बारे में आपको बताने वा अगे बिहार के दौरान रूल कर रहे थी तो जैसा कि जो इंडिया का जो मीडियावियल हिस्ट्री था अलेडी मैं ने पाला वंस के बारे में डिसकेसन कर लिया था तो हम यहां पे वह उसको अगेन फिर से बहुत इंदेफ्थ जाके स्टड़ी नहीं करेंगे बस बिहार के आपको याद होगा गोपाला है और नेक्स्ट इंपोर्टेंट किंग धरंपाला एंड नेक्स्ट आफ्टर दैवपाला जो यह पाला डैनिस्टी के जो इंपोर्टेंट रूलर्स थे अब हम बात के जैसे गोपाला नहीं उदन्पूरी उनिवर्सिटी का फांडेशन किया धरंपाला ने आपको याद होगा इंवर्सिटी का फांडेशन किया उसके बाद जो मेजर इंपोर्टेंट डाइनिस्टी आता है जिसका जो फांडर थे वह सुमंत सेंथे आफ्टर जो इंपोर्टेंट रूलर है वह विजय सेंद है बलाल सेंद लक्षमांसन और यहीं लक बात करें मिथना के रीजन में बहुत ही इंपोर्टेंट डानिस्टी ती ठीडिट इच क्रणाट डानिस्टी जिसके फांडर थे नन्हें देव जो अप्रॉक्स 50 एयर्स तक इस रीजन में रूल करते हैं आफ्टर जो इंपोर्टेंट इंग इस करनाट वन्स के जैट गग इंवेड़ करता है और नलाना इंवर्सिटी को डिस्ट्रॉइ करता तो यह नरसिम देव हैं आफ्टर जो इंपोर्टेंट किंग है तब जिसके काल में तुगलक मंस के जो रहते हैं सुल्टान रहते हैं गया सुद्धीन तुगलक वह इनवेड़ करते हैं बिहार के जोन को औ करता है कि जो कटियार खेल्जी है को एक जनरल रहता है जी अब बात करते हैं बख्तियार खिलजी के बारे में उसका मिर्ती होता है वह बिहार में डाइट कर जाता है और इसका जो मसूलियम है वह बनाया जाता है बिहार सरीफ में बनाया जाता है लखनावति एंड तिरूत रूलर्स प्रोवाइड मेजर रसिस्टेंस कि सबसे अधिक बख्तियार खिलजी को जो सबसे अधिक रसिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है वह पर तिरूत जो करते हैं और तिरूत रीजन के जो रहते हैं वह प्रोवाइड करते हैं नुहानी डाइस्टी इमर्टेंट डैनिस्टी इन बिहार डियुडिंग दे रूल ऑप तुगलक जिससे में टाइम पिरिएड रहता है और तुगलक बंस जिससे में सासन करते रहते हैं उससे में नुहानी डाइस्टी का इमर्जेंस होता है इन रिजन ऑव बिहार फुल चंद रूलर ऑफ चेर डैनिस्टी इस्टार्ट जग्दिसपूर फियर और इसी टाइम पिरिएड क करते हैं और उससे वह डिफीट कर देते हैं अब बात करते हैं तुगलक डाइनिस्टी की तो जास हमने डिसकस किया कि गया सुधिन तुगलक भी बिहार पे इन्वेड करता है और जो करनाट वंस के यह बहुत इंपॉर्टेंट किंग रहते हरी सिम देव अब उसके टाइम पिरियेड में यहां पे अटेक करते हैं और वह डाइनिस्टी इन तिरुट रिजन अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट किंग रहते हैं तुगलक बंस के फिरोज सा तुगलक जब वह अटैक करते हैं तो बेंगावल के सुल्तान को हडाते हैं और जो कामेशव ठाकू रहते हैं जो कि ओईनिवा डाइनिस्टी के डाइनिस्टी इनका कोरोनेशन जब होता है तब यह नुगाणी डाइनिस्टी का मड़िसी होता है और यह सुकन्दर लोदि ही करते हैं भिहार के लिए दरिया खान लोहनी को वह अपोइंट करते हैं अपोइंट करते हैं As The Administrator of भिहार और जैसे ही उनका वो हटते हैं उसके बाद बहर खान लुहानी आते हैं जो खुद को एक इंडिपेंडेंडेंट रूलर के रूप में डिकलियर करता है यही जलाल खान है जो फरीद खान जी से हम कह रहे हैं उनके प्रटेक्शन में वो फाउंड करते हैं ऐस दे रूलर ओफ इस जोन फरीद खान लेट दा इन्वेजन अव बेंगाल एंड सक्सेस्फुली डिफेटेड और हैंस वास गीवेंड टाइटल अवजरत आला और जब फ बेंगॉल को उस टाइम में जब वह बेंगॉल को हडा के उसको कैप्चर करते हैं तब उन्हें टाइटल दिया जाता है जातीज कॉल्ड हजरते आला अफ्र डच्ट एक बहुत इंप डैनेस्टी आपका चेरदाइस्टी इमर्जर अफ्रक ने सब्सक्राइब भोजपूर सारण, चंपारण, मुझापरबूर और पला मु डिस्टिक का जो एडिया था उसमें इस्टेर डाइनीस्टी का इफेक्ट्त था ये इस प्रेट था इस रिजन में था है वोजपुर के उज्ञानी डैनिस्टी की बात करते हैं दिस डैनिस्टी मर्जट फिर्ट होजराज किल्ड सहाव साला ऑफ चे डैनिस्टी ही जनौन एज संतंग सिंग इन भोजपूर और इस बोजपूर में संतंग सिंग के नाम से जाना था आपके उसके बाद फिर उनका जो कह सकते हैं कि जो रहते हैं जो मेरी रहते हैं जिसके बाद हरा जाते हैं संगराम आते हैं राज नरायन करते हैं और ब्रिटिस के यहां पर आने से पहले तक यहां जो इंपायर है वह काफी हो चुका रहता है आफ्टर दाट बहुत ही इंपोर्टेंट डाइनस्टी यह गोल्डेन एरा माना जाता है अप मेडिवियल बिहार वाज जैनित पॉइंट डियूडिंग दा रूल ओप सेर साह सुरी के टाइम जो हम कह सकते हैं कि जो यह जो पूरा का पूरा जोन रहता बिहार का उसे गोल्ड को हमाईू को बूब्स करोंने कि आधिल्स में आइंटे जो भी इनका रहता है वो गोल्डेन जमना जाता है बीःमेरिय इस्ट्रि में बिहार अंडर मुगल रूल की हम बात करें तो जितने भी मुगल रूलर्स आए उन्होंने अपने गवर्नर्स को बिहार में पॉइंट किया इससे बीपेसी बहुत बैक यर्स प्रिविएस यर में कोश्चन पूश चुकी है अगर पहले बात करें जहांगीर का तो जहांगीर ब्यक बहादूर को एस गवर्नर ऑफ बिहार अपॉइंट किया था यह पॉइंट आपको याद अखने चाहिए क्योंकि इससे प्रिविएस यर में पूश चुकी है अकबर मेड मुनीम खानम गवर्नर ऑफ बिहार इन बिहार वाज डिकलियर एज प्रोविंस ओफ मुगल इ अजीम और यही अजीम जो है पाटली पुत्रा को फिर से रिवियूल करता है और उसे अपने ही नाम पे अजीमाबाद उसको डिकलियर कर देता है आप्टर जैट जो फिर्स्ट मुघल रूलर कह सकते हैं कि जिसका कोरवनेशन होता है इन विजार पटना उसका कोरवनेशन बिहार में पटना में किया जाता है तो यह था basically हमारा medieval history से important factual points जिससे की विप्यस्टी आपको विभार के question पूछती है तो इसी से questions आपके बनेंगे जो की विप्यस्टी का जो नेचर रहा है अभी तक इस section से question पूछने का वो to the point fact पूछ रहा है तो आई होप से अपके यह questions कवर हो जाएंगे अगर विहार के मेडिवेल हिश्टी से कवर कोश्चन अगर पूछता है तो तो आप हमें कमेंट में जरूर बताए कि हमारा भियूदे सीरीज आपको कैसा लग रहा है और ज्यादा से ज्यादा प्लीज सेयर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को त करें लेह से फजी अगर फगर करें लोस्टी से क sebelum ते बताए अभी बंगर करें लोगर कि बार पूंग